अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं सारे? ठीक ठाक हैं? अल्लाह के शुक्र और करम से मैं बिल्कुल ठीक हूँ और उम्मीद करती हूँ कि अभी सब खैर खैरियत से होंगे। तो आज मैं वीडियो बना रही हूँ फिर से Rakhi sawant पे। तो मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी Rakhi sawant, sawant की फेवर में, तो मुझे लगा था कि Rakhi sawant शायद इस्लाम करने कबूल करने के बाद जो है वो सुधर चुकी है और वो एक अच्छी ख़ातून बन चुकी हैं। लेकिन मैं गलत थी शायद कि Rakhi sawant जैसी औरत जो है वो कभी भी सुधर नहीं सकती, क्योंकि जो है उसने इस्लाम को भी एक खिलौना ही बना के पेश किया है और जो है शादी की है उसको दूसरे तीसरे दिन ही जो है ख़त्म कर दिया है। जैसे ही निकाह डिक्लेयर हुआ है और उसकी वालदा की डेथ हुई है और उसने अजीब से ड्रामे बनाना शुरू कर दिए हैं। और जो वो लड़का साथ था, पता नहीं वो अपनी यानी एडवर्टाइजिंग करवाना चाह रहा था Rakhi sawant से, और वो अपने यानी एडवर्टाइजिंग के लिए कामयाब हो चुका था। जो है ये Rakhi sawant जो है कभी भी अच्छी एक या घर बसा ही नहीं सकती, ऐसी औरतें तो घर बसा ही नहीं सकती और किसी एक मर्द के साथ रह भी नहीं सकती। अगर उसने इस्लाम कबूल किया था तो उस पर काबिज़ रहती और जो है इस्लाम के तौर तरीक़ों पे चलती, लेकिन उसने कहा कि मैंने इस्लाम कबूल किया, लड़के के से शादी की, लेकिन मैंने धर्म चेंज कर दिया, इस तरह कर दिया, उस तरह कर दिया। तो लेकिन एक यानी इस तरह एक मतलब के लिए अपना मज़हब चेंज करना किसी को ज़ेब नहीं देता। अगर तुमने करना है तो एक पूरी तरीके से इस्लाम के दायरे में आती और इस पूरे तरीके से इस्लाम में दाखिल हो जाती। ये तो जो इसने इस्लाम कबूल किया था बस एक रिश्ता जोड़ने के लिए किया था, और रिश्ता जैसे ही उसने यानी रिश्ता जोड़ लिया तो उसके बाद जितनी आज़ाद ख्याल वो औरत थी, जिस तरह की वो ड्रेसिंग करके अब मीडिया को बुला के वीडियोस बनाती रही है काफ़ी अरसे से, तो और अपना फेम फेम हासिल करने के लिए वो ऐसी वीडियोस बनाती थी, और उस फेम को हासिल करने के लिए Adil ने भी ये राखी को एक सीढ़ी की तरह इस्तेमाल किया होगा। और जब वो कामयाब हो गया तो या तो वो इससे पीछा छुड़ाना चाह रहा है, या तो फिर राखी जो है उसके इस्लाम के दायरे में आके जो पाबंदियाँ होंगी, जो यानी फुल कपड़े पहनना, हिजाब में रहना, या फिर जिस तरह के इस्लाम में दो तौर तरीके होते हैं वो उस तरह रहना पसंद नहीं कर रही होगी, क्योंकि वो तो एक आज़ाद ख़यालात की ईसाई लड़की है, तो वो मुसलमान के साथ कैसे मुसलमान वाली ज़िंदगी गुजार सकती है। तो वो एक ड्रामा ही कर रही थी और उसका जब दिल भर गया तो उसने डिवोर्स हासिल करने के लिए नाटक शुरू कर दिए हैं। तो अगर आप एग्री हैं मेरी इस बात पे, और जो लोग मेरी इस वीडियो को पसंद करते हैं, लाइक करते हैं, तो प्लीज़ मेरे चैनल को कर लें लाइक और मेरी वीडियो को शेयर करें जितना से ज़्यादा से ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि ये हमारे इस्लाम पे बात आ चुकी है, तो इसलिए ये जो है वीडियो फैलनी चाहिए ताकि हर किसी के तक ये वाली वीडियो पहुँचे और जो है वो इस औरत को समझे जो यानी कि इसको अच्छा समझ रहे हैं।
और अगर किसी को सही बात पता है, जो भी बात पता है, वो मुझे प्लीज़ कमेंट में बताएं। फिर मिलेंगे एक न्यू वीडियो के साथ। तो अल्लाह हाफिज़।